Welcome to my channel. आज आपके सवालों के जवाब का टाइम है फिर से, तो देखिए शुरू करते हैं। जो आपके सवालों के जवाब कमेंट के ज़रिए दे देती हूँ, फिर भी लगता है कि यहाँ पर कुछ एक सवाल जो है वो यहाँ देना ज़रूरी है, तो वो सवाल लेकर मैं आज आपके सामने हूँ। तो शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले सानू पटेल, उन्होंने बोला कि डीप नेक ब्लाउज है तो उसमें बैक साइड का ब्लाउज ही शोल्डर डाउन होगा, नेक लाइन पे ऐसा नहीं होता है। आपका डीप नेक है या नहीं है, जब शोल्डर डाउन एक साइड में हो रहा है तो दोनों साइड से होगा, यानी कि फ्रंट भाग और बैक भाग है, जो आगे का हिस्सा और जो पीछे का हिस्सा है आपकी ब्लाउज या कुर्ती या कुछ भी है, तो दोनों शोल्डर डाउन होते हैं। ऐसा कभी नहीं होता है कि एक शोल्डर डाउन नेक लाइन पे कर दिया और एक होगा आर्म होल लाइन पर, ऐसा कभी भी नहीं होगा। जब भी शोल्डर डाउन होता है तो दोनों हिस्से शोल्डर डाउन होंगे, या तो नेक लाइन पर या फिर आर्म होल लाइन पर। अगर डीप नेक है तो हम लोग लेते हैं नेक लाइन पर arm hole, sorry deep neck है तो आप हम लोग शोल्डर डाउन करते हैं नेक लाइन पर। अगर डीप नेक नहीं होता है तो हम लोग शोल्डर डाउन करते हैं आर्म होल साइड पर। तो एक चीज़ ध्यान रखिए, दोनों हिस्से ही डाउन होंगे, कभी एक हिस्सा डाउन नहीं होता है। आ, जैसे फ्रंट और बैक दोनों हिस्से डाउन होंगे। अगर नेक लाइन पे होगा तो दोनों होते हैं और अगर आर्म होल पे होगा तो दोनों होंगे। एक एक हिस्सा कभी अलग अलग डाउन नहीं होता है। और फिर है शकील अब्बास, उन्होंने बोला कि हाँ, जो गोली बटन्स उसका एक अलग वीडियो रखा था, लूप्स या पोटली बटन्स, मुझे अच्छे टाइटल्स मिले आप, आपके थ्रू। तो उन्होंने बोला कि स्क्रैप से भी गोली बटन बन सकते हैं। हाँ होता है, जैसे कपड़े दर्जी लोग होते हैं जो जो स्क्रैप बच जाता है कपड़ों का, तो वो कपड़ों का ही ऐसे गोली बना देते हैं। जैसे ये समझिए कोई स्क्रैप है तो वो उनको इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से वापस गोली बना देते हैं और उसको फिर रैप करते हैं। और अगर आप बिगनर हैं तो आपके लिए इजी नहीं होगा, क्योंकि एक परफेक्ट जो गोली बनती है वो शायद नहीं बने स्क्रैप से। और उसके लिए ये फोम यानी कि ये थर्माकोल के बॉल्स जो हैं वो यूज़फुल होते हैं और बहुत ही इजीली और इतनी कॉस्ट भी नहीं होती है और अच्छे तरीके से हो जाते हैं। तो मैंने आपको थर्माकोल बॉल्स का ही ट्यूटोरियल दिया था, स्क्रैप का नहीं, और मैं सोचती हूँ इसकी ज़रूरत नहीं रहेगी, पर हाँ होता है, आपको ये नॉलेज रखना चाहिए और अगर आप ट्राई करें तो ऐसे भी हो सकता है। ठीक है, अभी उसके बाद में है नीलम गोयल, उन्होंने बोला कि धोती का वापस से समझाइए। देखिए कमेंट के थ्रू तो धोती को समझाना इतना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि धोती में जो क्रॉच है वो ही सबसे ज़्यादा ट्रिकी है। जो किड्स वेयर या मेंस की धोती या धोती साड़ी का जो मैंने ट्यूटोरियल रखा है, तो उसमें सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्रॉच ही है और तो डिफ़िकल्ट इतना कुछ नहीं है, आप सिर्फ़ स्टेप फॉलो करेंगे, जब आप करेंगे तो आपको लगेगा इसमें तो कुछ है भी नहीं। इतना सिंपल सा है। बस आप सही से स्टेप फॉलो कीजिए। मैंने धोती पे लगभग चार पाँच वीडियोस दिए हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। उसके बाद में भी अगर आपको किसी पॉइंट में कहीं आप अटक जाते हैं तो सवाल पूछिए कि ये यहाँ मैं अटक गई हूँ तो मुझे ये बताइए तो मैं आपको रिप्लाई दूँगी। उसके बाद में है सोहा चक्रवर्ती। उन्होंने डबल कटोरी के रिक्वेस्ट की है। हाँ डबल कटोरी का होने वाला था अभी ड्राफ्टिंग और आज हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के एक डिसीज़न का है ये असर है, यानी कि सॉरी हमारे यहाँ पर <laughs> दुकानें सारी बंद हैं और मैंने चार्ट पेपर मंगवाए थे और स्टेशनरी की दुकानें बंद है, उसके कारण ये अवेलेबल ही नहीं हो पाए। जो ये सब हिस्से हैं वो मेरे पास पड़े थे स्क्रैप तो सोचा आज यही वीडियो बन जाए तो ड्राफ्टिंग तो हो ही नहीं सकता बिना पेपर्स के। आ, उनके इस डिसीज़न को रिस्पेक्ट करते हूँ बहुत अच्छा डिसीज़न है हमारे मोदी जी का। तो चलिए कोई बात नहीं आपको दो दिन में तीन दिन में या चार दिन में डबल कटोरी का मिल ही जाएगा। ठीक है उसके बाद उनका एक और सवाल है। उन्होंने पूछा कि हाई बस्ट और नॉर्मल बस्ट कैलकुलेशन और how to और मतलब कब और कैसे अप्लाई करना चाहिए। देखिए, मैं नॉर्मली जो आपको ड्राफ्टिंग या स्टिचिंग बताती हूँ, वो नॉर्मल बस्ट की साइज़ ही लेती हूँ और हाई बस्ट नहीं लेती हूँ। देखिए, ऐसा कई बार होता है किसी के हाई बस्ट कम होते हैं तो किसी के हाई बस्ट ज़्यादा होते हैं नॉर्मल बस्ट से। तो हो सकता है ना हम लोग ये जो हाई बस्ट है वो प्रॉपर ले नहीं सकते हैं। चेक करने का तो तरीका एक ही है, मेज़र करने का आर्म होल साइड से आपको चेक करना है इंची टेप से कि आपका हाई बस्ट कितना है और नॉर्मल बस्ट आपके अपेक्स पॉइंट यानी नेप पॉइंट या आप स्टेप पॉइंट कहिए या बस्ट पॉइंट कहिए, वहाँ से चेक करना होता है। और इसमें कोई इतना बड़ा झंझट नहीं है कि ये हाई बस्ट है और ये नॉर्मल बस्ट है तो हमें इस, इसके अकॉर्डिंग लेना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए जैसे कि ये ब्लाउज, तो इस ब्लाउज में ये जो ये वाला जो हिस्सा होता है ये ये यहाँ से हाई बस्ट, यहाँ से यहाँ तक हाई बस्ट और यहाँ से होता है नॉर्मल बस्ट। तो मैंने तो हमेशा नॉर्मल बस्ट की साइज को लेकर ही आ, सारी कैलकुलेशन लिए हैं। पर एक चीज़ जब देखिए, जब आप आ, फिटिंग की जो स्टिच लेते हैं तो फिटिंग की स्टिच लेते टाइम आपको कुछ ही चीज़ें ध्यान रखनी है। अगर आपकी नॉर्मल बस्ट और हाई बस्ट में प्रॉब्लम मतलब ज़्यादा गैप होता है, यानी कि हाई बस्ट ज़्यादा है, तो आप जो ये मार्क लगाते हैं साइड के स्टिच में, तो आपको सिर्फ एक ही चीज़ करनी है कि ये देखिए, आप जब ये मार्क लगाते हैं तो आपको यहाँ से भी, यहाँ से चेक कीजिए कि आपका हाई बस्ट कितना है, उसके हिसाब से यहाँ पर मार्क कीजिए। और नॉर्मल बस का तो ये है ही, फिर भी आप अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग लेकर मार्क कीजिए। इधर आपके वेस्ट के हिसाब से यहाँ मार्क कीजिए। पूरा मार्क करने के बाद में इस तरीके से एक स्टिच लीजिए तो प्रॉपर आएगा, कुछ गड़बड़ नहीं होने वाला है। अगर कभी आपका हाई बस्ट बहुत ज़्यादा ही है और नॉर्मल बस्ट इतना कम है तो आप मेज़र कीजिए आप में कितना गैप है, ज़्यादा गैप है तो आप जो ये जो साइज़ हम लोग नॉर्मल बस्ट के अकॉर्डिंग लेते हैं, यानी जो चेस्ट साइज़ लेते हैं, आप ये अकॉर्डिंग ले सकते हैं कि आप जो हाई बस्ट है आपकी बहुत ज़्यादा है और नॉर्मल बस्ट कम है तो फिर आप हाई बस्ट को ध्यान में रखते हुए अपनी हाई बस्ट को ही चेस्ट साइज़ समझिए और उसके अकॉर्डिंग सारा जो ड्राफ्टिंग है वो कीजिए तो भी सही होगा। और उसके बाद में ये जो हिस्सा यहाँ से आता है ये हमारा नॉर्मल बस्ट का, तो आपको नॉर्मल बस्ट देखना है कि कितना है, उसके अकॉर्डिंग मार्क कीजिए, फिर ये स्टिच लीजिए फिनिशिंग की, तो आपका ये बराबर आएगा। तो हाई बस्ट और नॉर्मल बस्ट में इतना कुछ नया नहीं है। फिर बारी है, उन्होंने ये भी बोला है कि ये कब अप्लाई होगा, तो ये देखिए अप्लाई करने का तो ये मैं बता चुकी हूँ अभी। उन्होंने ये बोला है कि डाट की लिस्ट, डाट की लिस्ट तो मैंने डाट के बारे में एक अलग वीडियो बनाया भी है और जब भी ब्लाउज़ बनाती हूँ तो डाट पे बहुत कंसंट्रेशन होता है कि ये डाट कितना, देखिए ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमारे जब साइज़ छोटी होती है तो डाट इतना नहीं, जैसे ज़्यादा डाट लेते हैं और साइज़ छोटी है तो वो ऐसे फुल फुल जाता है और जब पहनते हैं तो वो ऐसे लगता है कि ये तो अधर रह रहा है, यानी कि आ, क्या शब्द दूँ उसको, मतलब वो फिट नहीं होता है। तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डाट यूज़ लीजिए। तो इसके बारे में जब भी ब्लाउज़ बनाती हूँ, हर एक ब्लाउज़ में उसकी डिटेल होती है, तो आप उसी तरीके से उसको फॉलो कीजिए। उसके बाद दीपक कुमार और मुझे रोज़ रोज़ मैम और भी कुछ रिक्वेस्ट थे कई लोगों के कि सबटाइटल्स डालें और इंग्लिश में कैप्शंस डालें। तो कैप्शंस डालना, सबटाइटल्स डालना इतना इजी नहीं है मेरे लिए, अभी तो फ़िलहाल नहीं है, क्योंकि अभी बहुत सारे अपलोड्स बाकी है और इस वक्त मैं ये सबटाइटल्स यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि मेरी प्रैक्टिस भी स्लो है, तो इतना करूँगी तो शायद हो ही नहीं पाएगा। और छोटी छोटी चीज़ें इतना बोलती रहती हूँ तो इतना सारा सबटाइटल्स बहुत हैवी हो जाता है मेरे लिए, तो पॉसिबल नहीं है। रमा शर्मा मैम ने बोला कि आप हिंदी में ही ठीक है, तो <laughs> मुझे भी लगता है मैं हिंदी में ही ठीक हूँ और इंग्लिश में ठीक है, सबटाइटल्स फ़िलहाल नहीं, पर आगे देखते हैं, कोई प्रॉमिस नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैंने सुंदरा जीवा मैम को बोला था, मुझे अब तक हर्ट होता है कि हाँ मैंने उनको बोला था सब टाइटल्स डालूँगी और फिर उसके बाद में मेरे लिए पॉसिबल नहीं है तो सॉरी अभी तो नहीं, आगे देखते हैं कभी भी जब होगा तो। उसके बाद में तमन्ना सक्सेना तो उन्होंने पूछा है कि वेस्टर्न ड्रेसेस बताइए, डार्ट यूज़ लेकर। हाँ ज़रूर, पर अभी सब कुछ एक लाइन में है, देखते हैं कब आता है वेस्टर्न ड्रेसेस, क्योंकि बहुत सारे अपलोड्स बाकी हैं। पर आएगा ज़रूर। फिर नागमणि मैम ने, उन्होंने पूछा, बोला है कि बैक नेक जब एट और नाइन इंच होता है, उससे ज़्यादा होता है तो डीप नेक बोलते हैं, राइट है। फ्रंट में भी पाँच से यानी फिर फाइव और सिक्स से जब अप होता है तो डीप नेक बोलते हैं। बिल्कुल सही है, तभी बोलते हैं। पर जब मैं अपनी डेफिनेशन ये देने वाली थी कि ये शोल्डर डाउन नेक लाइन पर है तो तब मैंने सोचा था कि इसको करूँ क्या, कैसे पुट करूँगी। तो तो आप समझ पाएँगे दोनों हिस्सों को अलग अलग कैसे करूँ। तो इसी तरीके से मैंने इसको डीप नेक का नाम दिया। तो जो फाइव इंच से अप होंगे, मोर देन फाइव इंच से होंगे फ्रंट और बैक नेक, तो उनको डीप नेक बोला है मैंने। इसका मतलब ये नहीं कि प्रॉपर डीप नेक हो गया, ये सिर्फ़ इसलिए कि आपको वो मेथड समझाने के लिए कि ये डीप नेक इस तरीके से आपको ये शोल्डर डाउन नेक लाइन पर करना है और इसको डीप नेक की डेफिनेशन के अंदर ले रहे हैं ताकि आप ये मेथड समझ पाएँ और तब आप ये समझ पाएँ कि हम लोग इधर से कर रहे हैं तो वो सही है। ठीक है, फिर बोला कि neck with two inch top से है डीप नेक में और बॉटम से two point two five inch क्यों? इसका रीज़न सिर्फ़ इतना सा है कि जो राउंड है, जो नेक का वो प्रॉपरली आए तो पॉइंट टू पॉइंट फाइव से इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं हो रहा है। अगर आप ब्लाउज में डीप नेक बना रहे हैं और उसमें नीचे मटका शेप देना चाहते हैं तो ये पॉइंट टू फाइव इंच से और ज़्यादा बढ़ाइए तो और अच्छा डीप आ जाएगा। आप जो राउंड लेते हैं उसका नेक का तो उसका कुछ अलग हाँ, आ, मतलब कोई मेथड या कुछ डेफिनेशन वगैरह कुछ नहीं है। और बोला कि स्लोप डाउन शोल्डर पर होता है नेकलाइन पर क्यों किया? बस इसका एक ही रीज़न है, हम लोग यहाँ पर कितने सारे लोग ये ब्लाउज बनाते हैं, वो सारा का सारा शोल्डर डाउन डाउन है, वो नेकलाइन पे है, वो डीप नेक डेफिनेशन के कारण।
और इनका कारण ये है कि आपकी ब्लाउज़ की शोल्डर नहीं गिरेंगे जब आप ब्लाउज़ पहनते हैं और बहुत ही अच्छी फिटिंग आती है और बहुत सही तरीके से होता है। मैं सिर्फ़ एक ही एडवाइस कर रही हूँ कि आप सिर्फ़ एक रफ कपड़े का बनाइए अपना ब्लाउज़ इसी मेथड से। अगर आपको समझ नहीं आया, आपको फिटिंग नहीं आया तो आप बताइए कि मुझे ये सही नहीं लग रहा है। मुझे पक्का विश्वास है कि आपको ये एकदम बराबर फिटिंग आएगा, एकदम परफेक्ट होगा। और जो आप ये समझ रहे हैं कि शोल्डर फाइव इंच लिया तो बढ़ेगा कैसे, आप एक बार बनाइए, पहनिए, फिर मैं श्योर हूँ कि आपको सेटिस्फिकेशन होगी इससे। उसके बाद प्रज्ञा जैन, नहीं, इनका एक और क्वेश्चन है। उनका एक क्वेश्चन ये है कि चेस्ट प्लस फोर इंच, यानी कि वो कह रही हैं कि चेस्ट साइज़ में पहले फोर इंच ऐड करें, उसके बाद में फोर से डिवाइड करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं। आ, क्योंकि हम लोग फोर्थ फोल्ड करते हैं फैब्रिक को, उसके बाद में आ, करते हैं, यानी कि आ, मतलब जो एक्स्ट्रा सिम अलाउंस है उसके बाद में ऐड करते हैं। तो आप हमेशा पहले डिवाइड कीजिए अपनी चेस्ट साइज़ को, यानी कि जैसे थर्टी एट की आपकी साइज़ है तो उसको डिवाइड करना है फोर से। उसके बाद में अगर आप one and half inch extra seam allowance रखना चाहती है तो one and one and half inch रखिए, वन इंच रखना चाहते हैं तो वन इंच ऐड कीजिए, यानी कि नाइन पॉइंट फाइव इंच में उसके बाद में ऐड कीजिए अपना सिम अलाउंस। और वो लूजनेस के लिए नहीं, अगर आप सही सब बताएँगे मुझे तो सही से समझ पाऊँगी मैं। वो जो सिम अलाउंस है वो लूजनेस के लिए नहीं रखते हैं, वो हम लोग मार्जिन रखते हैं स्टिचिंग का। जैसे देखिए ये जो हिस्सा है यहाँ पे स्टिचिंग का मार्जिन रखा है वो सिम अलाउंस बोलते हैं। ये हम लोग लूजनेस के लिए नहीं तो हो सकता है जब आप मुझे जो सवाल करें और सही सवाल हो आपका पर मैं सही नहीं समझ पाऊँ तो वो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो जो एक एवरेज शब्द है वो यूज़ कीजिए प्लीज़, तो मैं भी सही से समझ पाऊँ। कई बार होता है कि हम लोग एक दूसरे के वर्ड्स को समझ नहीं पाते और मिसअंडरस्टैंडिंग्स के कारण और कुछ गड़बड़ ना हो जाए, बस यही इसीलिए। और उसके बाद में है प्रज्ञा जैन, उन्होंने बोला कि डिफरेंट टाइप ऑफ कॉलर्स, बिल्कुल ये सीरीज़ बहुत जल्द शुरू करने वाली हूँ, पर देखते हैं अभी कब होता है, पर जल्दी ही, शायद पाँच छः दिन में।
उसके बाद है रेनू मुंदड़ा, उन्होंने पूछा बॉटनेक विथ प्रिंसेस कट और टक्स कुछ भी नया नहीं है ये। बॉटनेक की ड्राफ्टिंग में मैं आपको बता चुकी हूँ कि बॉटनेक में जब बॉटनेक होता है तो प्रिंसेस कट या टक्स के कारण क्या चेंजेस है या क्या नहीं है। देखिए बॉटनेक ही है। उसके बाद में जो हमारा शोल्डर है उतना शोल्डर लेना है जित, जितना शोल्डर लिया है उतनी ही आर्म होल लाइन। और ये जो डार्ट है वो प्रिंसेस कट का होता है। सपोज़ कि ये हमारा डार्ट प्रिंसेस कट का हो गया और यहाँ से ये हो गई प्रिंसेस लाइन और इधर से ये प्रिंसेस कट। तो इसमें बॉटनेक में कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। ये है हमारा एक रफ ना मैंने ड्रॉ किया है। तो इसमें बॉटनेक के कारण ये प्रिंसेस कट में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आर्म होल में ये जितना डार्ट है उतना हमें बढ़ाना होगा और जितना डार्ट इधर लिया है उतना इधर बढ़ाना ही होगा। तो कुछ अलग नहीं होगा। बस एक चीज़ कि उन्होंने पूछा कि ये जो हुक्स एंड आईज है वो कहाँ आएँगी बॉटनेक में? आप फ्रंट में डालिए, आप बैक में डालिए, आप साइड में डालिए, इनविजिबल जिप साइड में हुक्स भी डाल सकते हैं। ये सब आपकी मर्ज़ी है, आप कैसे डालना चाहते हैं। तो ये आपकी मर्ज़ी है। और जब अगर नेट का यूज़ लेते हैं, जैसे यहाँ पर अगर कोई चीज़ आप ये नेट की यूज़ ले रहे हैं यहाँ यहाँ तक तो आप यहाँ कुछ नहीं लेना चाहते तो पीछे बैक साइड में आप बटन्स डाल सकते हैं। हाँ पोटली बटन बनाकर भी एक अच्छा सा शेप देकर फिर वहाँ भी हुक्स और आईज डाल सकते हैं। साइड में जिप डाल सकते हैं, बहुत ये सब डाल सकते हैं यानी। उसके बाद है साफिया अहमद मैम ने पूछा था कि फ्रंट नेक एट इंच और back neck nine and five inch तो शोल्डर देखिए बैक नेक और ये जो deep neck deep neck sorry deep neck definition में आ गया है तो आप उसके अकॉर्डिंग शोल्डर लेना होगा आपको। देखिए ये वाला एक हिस्सा है, ये जिसमें मैंने सब बताया था कि आप डोरी है बैक साइड में तो आपको अपनी चेस्ट साइज़ चेक करनी है। अगर डीप नेक है तो तो शोल्डर लाइन क्या होगी? तो अगर थर्टी से फोर्टी होता है तो फाइव डोरी नहीं है तो सॉरी डोरी नहीं है तो थर्टी टू फोर्टी होगा तो five and two five inch और अगर फोर्टी से फिफ्टी है तो फाइव पॉइंट फाइव पॉइंट हाफ़ इंच तो ये आप five point two five inch लीजिए, आपका शायद चेस्ट साइज़ फोर्टी टू है। तो आप five point two five inch लीजिए या फाइव पॉइंट हाफ़ इंच लीजिए, दोनों इक्वल है, कुछ इतना डिफरेंस नहीं होगा। उन्होंने ये भी बोला कि दो इंच टू इंच हमारा नेक लाइन कम नहीं होगा, थ्री इंच लेना चाहिए। आप एक रफ बनाइए मैम, ब्लाउज एक रफ बनाइए, फिर आपको पता चलेगा कि ये कम नहीं है, ये प्रॉपर है। तो आप एक रफ बनाइए सिर्फ़ टू इंच का। आप पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। ये डीप नेक डेफिनेशन को ये मत सोचिए कि ये टू इंच कम नहीं हो, कम हो गया तो। एक मैं आपको पहले यही सजेस्ट कर रही हूँ, रफ कपड़े का बनाइए जो आपको इतने यूजफुल नहीं है, तो आप समझ जाएँगे कि हाँ ये इस तरीके से कर रही हूँ, सही होगा नहीं होगा तो कुछ नहीं, आपको एक्सपीरियंस हो रहा है, ठीक है। जब आप बनाएँगे पहनेंगे तो आपको खुद को विश्वास हो जाएगा कि ये कैसे है, तो उस तरीके से जब आप करेंगे तो समझ आ जाएगा। उसके बाद इन्होंने कांटेक्ट नंबर बिल्कुल <laughs> पहले मैंने सोचा था कि हाँ एक टारगेट जब अचीव करूँगी तो एक कांटेक्ट नंबर यानी कि दिन में आ, एक घंटा या कुछ मैं ऑन रखूँगी फ़ोन तो आपसे बात कर सकती हूँ, पर देखिए लड़कियों के लिए इतना इजी नहीं है, तो देखते हैं, अभी तो नहीं, जब five thousand ten thousand subscribers होंगे या उससे ज़्यादा, देखते हैं अभी आगे। फ़िलहाल तो अभी कुछ भी नहीं है ऐसा। मैं आपको रिप्लाई देती हूँ यूट्यूब पे, आपके कमेंट्स पे बहुत अच्छे तरीके से, तो देखते हैं इसके बारे में। फिर ब्लाउज डीप नेक में उन्होंने बोला कि डीप नेक का जो फॉर्मूला है कुर्ती और कमीज पे, बिल्कुल कुर्ती और कमीज पे अप्लाई होता है, ये सेम फॉर्मूला सबके लिए था, सिर्फ कुर्ती या कमीज या ब्लाउज के लिए नहीं, टॉप्स के लिए भी, सारी चीज़ों के लिए। फिर प्रिंसेस कट ब्लाउज में बाकी तो सब सेम, प्रिंसेस कट ब्लाउज में भी ये सेम ही रहता है, कुछ अलग नहीं है। और फिर उन्होंने बोला था कि बैक नेक में टू इंच कम नहीं होगा। बैक नेक में नहीं, जब भी आप <clears throat> नेक की जो विड्थ लेते हैं वो दोनों साइड से इक्वल होनी चाहिए, भली आप विड्थ कितने भी लीजिए, डीप नेक में तो फिक्स होता है, उस नो डीप नेक होता है तो उसमें आप जितने भी लो, भले किसी में भी आप जब भी ब्लाउज में नेक डाल दें, नेक की विड्थ दोनों की इक्वल होनी चाहिए, वरना गड़बड़ियां हो जाएँगी। इसके बारे ना My YouTube twenty nine ten उन्होंने अपना नाम नहीं रखा हुआ है। <laughs> उन्होंने बोला आधा पौना ये मत बोली। हाँ ये शुरुआत में मैं बोलती थी आधा पौना डेढ़ ढाई साढ़े तीन, अभी बिल्कुल भी नहीं बोलती। उसके बाद में रेणु मुंद्रा, उन्होंने यही सवाल का जवाब दे चुकी हूँ, बॉटनेक में हुक्स वगैरह कहाँ आएँगे। उसके बाद में है ट्विंकल गरा, तो उन्होंने बोला कि प्रिंसेस कट मेजरमेंट के साथ मैंने जो भी ब्लाउज वगैरह सारे बनाए हैं वो सारे मेजरमेंट के साथ हैं, कुछ अलग नहीं बताया है। जहाँ चेस्ट साइज होती है आप अपनी चेस्ट साइज लीजिए, अपनी वेस्ट साइज लीजिए, बहुत प्रॉपरली समझाया है, तो सब कुछ मेजरमेंट के साथ है। फिर मोहिनी उपाध्याय मैम ने पूछा कि चेस्ट फोर्टी है और हाइट नेक ब्लाउज शोल्डर से ऊपर हो जाता है। देखिए आप जब भी ब्लाउज बनाते हैं, ब्लाउज एक ऐसी चीज है जब आप बनाते हैं आपको पूरा प्रॉपर बनाना होता है, आपको फिटिंग पूरी करनी होती है, आपको हुक्स एंड आइज डालने होते हैं, उसके बाद में पहनी ट्राई कीजिए तब आपको मालूम चलेगा कि ये बराबर है। ऐसा नहीं हुक्स एंड आइज डालनी है अभी तक और आप पहन के देख रहे हैं नहीं ये तो नहीं हो रहा है, तो फिर वो होगा भी नहीं। आपको सारा प्रॉपर करना पड़ेगा जब आप करते हैं। ये ब्लाउज एक चीज़ ही ऐसी है, अगर आपकी वेस्ट साइज में भी थोड़ा सा लूज रहेगा तो वो आपकी अपर साइड में भी वो थोड़ा सा प्रॉब्लम देगा। तो आपका जो हाई नेक ब्लाउज है वो ऊपर हो रहा है, या तो उसके कारण ये होते हैं दो तीन कि या तो आपने पूरा फिट नहीं किया है, उसको फिटिंग स्टिच बराबर नहीं दी है, या फिर आपने बैक आर्म होल में कुछ गड़बड़ की है, या बैक की जो सॉरी जो नेक लाइन है, हाई नेक लाइन, उसमें कुछ गड़बड़ की है, या फिर कहीं ना कहीं स्टिचिंग में गड़बड़ की है या लूज है वो, तो उन सब के कारण ये कुछ होते हैं प्रॉब्लम्स। तो आपको जब ब्लाउज बनाते हैं तो पूरा फिट करना होता है, हुक्स एंड आइज डालनी होती है, उसके बाद में चेक कीजिए कि ये मेरा बराबर है या नहीं। उसके बाद रमा शर्मा मैम ने बोला है कि प्रिंसेस कट में पाइपिंग बिना कट किए प्रिंसेस कट पाइपिंग डाल सकते हैं, नहीं डाल सकते हैं मैम, बिना कट किए नहीं डाल सकते। और इसके लिए आपको कट भी यहाँ से करना, जैसे ये डार्ट है हमारे, तो ये डार्ट डार्ट का जो हिस्सा यहाँ पर ये वाला जाना चाहिए, ये सब कट होगा, ये सारा कट होता है। और जब भी हम लोग ये कटिंग का जो ड्राफ्टिंग है जब फैब्रिक पे डालेंगे तो यहाँ से जो हिस्सा है देखिए, ये जो हिस्सा यहाँ से और यहाँ से भी है, तो आपको ये वाला हिस्सा बढ़ाना होता है, half half inch seam allowance देना पड़ता है, क्योंकि इन दोनों हिस्सों को हम लोग ज्वाइन करते हैं तो सिम अलाउंस आएगा। तो आपको इस तरीके से कट करना जरूरी है अगर आप प्रिंसेस लाइन में पाइपिंग डालना चाहते हैं तो।
उन्होंने एफबी पेज का भी बोला, मैंने अभी तक ये अटैच किया नहीं है यूट्यूब से। जल्द करूँगी, देखते हैं अभी कब। और उन्होंने ये भी बोला कि वो घर पे सारी स्टिचिंग खुद करती है, बहुत ही अच्छी बात है। और आ, लगता है कि सब कितने टैलेंटेड है जो व्यू व्यूअर्स हैं हमारे जो हमारी फैमिली है सारे के सारे बहुत टैलेंटेड है। तो मुझे कुछ अच्छा लगता है और आप मुझे भी सजेस्ट कीजिए कि मैं और कैसे अच्छे तरीके से प्रेजेंट करूँ सब कुछ। और उसके बाद में है ऐश्वर्या शानभाग उन्होंने पिन टक कुर्ती का रिक्वेस्ट किया है। बिल्कुल ये हुआ नहीं है और रिक्वेस्ट भी बहुत सारे पेंडिंग है, पर जल्दी ही सारे अपलोड करूँगी अभी। उसके बाद एमिलिया वेदान जगम उनका सरनेम काफ़ी। और उन्होंने बोला मर्जिंग जो पट्टी है, जो अभी पट्टी रिसेंटली जो वीडियो था मर्जिंग पट्टी का, यानी कि increasing blouse size beyond seam allowance उसमें ये जो पट्टी है वो योक ब्लाउज में बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं इजीली कुछ अलग नहीं होगी। ठीक है, फिर सोहा चक्रवर्ती उनका हो गया। उन्होंने फिर माई ट्यूब ट्वेंटी नाइन टेन उन्होंने ये पूछा था कि प्रिंसेस कट में जो लूप्स डाले हैं, उन्होंने सारा सही तरीके से इंस्ट्रक्शन वगैरह फॉलो किए हैं। और पर जो प्रॉब्लम ये हुई कि हुक्स ये प्रॉब्लम शायद मैंने आपको बताया नहीं है। आ, इसके लिए मैं अपोलोजाइज करती हूँ। मैंने शायद वीडियो में नहीं बताया ये रह गया होगा शायद। तो देखिए आप जब भी हुक्स एंड लूप्स डालते हैं तो उनमें होता ये है कि जैसे ये हमारा ब्लाउज था प्रिंसेस कट वाला और जब ये इसमें जो लूप्स डाले हैं तो ये लूप्स के कारण उनके ये फ्रंट में जो हिस्सा होता है जो हुक्स एंड डाइस का उसमें गैप होता है, क्योंकि उन्होंने स्टिच तो यहाँ से बराबर किया है। देखिए, एक चीज़ शायद मैंने बताया नहीं है, सॉरी उसके लिए। आप जब भी ये हुक्स डालते हैं ब्लाउज में या कहीं भी तो उसमें होता ये है कि आपको हाफ़ इंच एक्स्ट्रा छोड़ना पड़ता है। यानी कि जैसे देखिए, सपोज़ कि ये हमारा आ, हम लोग ब्लाउज यहाँ से स्टिच करना शुरू कर रहे हैं तो आपको हाफ़ हाफ़ इंच यहाँ सॉरी ड्राफ्टिंग करना शुरू कर रहे हैं तो हाफ़ इंच हाफ़ इंच छोड़ते जाइए। हाफ़ इंच छोड़ा, उसके बाद में आप अपने शोल्डर यहाँ से शोल्डर लीजिए, यहाँ से सारा, और उसके बाद में सारा का सारा ड्राफ्टिंग जो है उधर से कीजिए। जैसे ये हाफ़ इंच है हमारा, अभी मुझे शोल्डर लेना है तो मैं यहाँ से शोल्डर लूँगी और नेक लाइन इधर से आएगी, जो भी चेस्ट साइज़ है वो इधर से। इस तरीके से लेना है, ये हाफ़ इंच छोड़ना है। और जब भी कट करते हैं तो ये हाफ़ इंच को ऐड रखना है, ये है ना, हमारे जब लुप्स डालेंगे तो ये हाफ़ इंच काम आ जाएगा और इसके कारण ये जो प्रॉब्लम्स होती है वो नहीं होगी। तो इसमें सिर्फ़ एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, जो लुप्स डालते हैं इसके कारण हमारा ये हाफ़ इंच इधर से चला जाता है, हाफ़ इंच इधर से तो एक इंच का गैप हो जाता है। तो आपको ये जो ब्लाउज में ये साइड लुप्स डालते हैं तो हाफ़ इंच इधर से, हाफ़ इंच इधर से एक्स्ट्रा रखना पड़ता है। उसके बाद है लता एस मैम ने आ, उन्होंने बोला कि shoulder comes down in front. हाँ ऐसा है जैसे डीप नेक होता है और जब डीप नेक में ब्लाउज बना रहे हैं आप और आपकी चेस्ट हैवी है तो उसके कारण शोल्डर डाउन होता है और मतलब शोल्डर जो फ्रंट में गिर जाते हैं गिरने का मतलब वो गिरता नहीं है जो शोल्डर लाइन होती है जैसे ये शोल्डर लाइन है ये आपके शोल्डर पे एग्जैक्ट नहीं रहती और ये उनके लिए होता है जब आपके बस्ट हैवी है तो ये प्रॉब्लम उनको रहेगा ही। इसके लिए आपको आ, पूरा एकदम फिटिंग तो लेंगे फिर भी ये रहता ही है और इसका कोई ट्रिक भी नहीं है कि इसको कैसे हैंडल किया जाए। पर ऐसे रहता ही है अगर आपका हैवी बस्ट है तो। फिर अपूर्व जैन ने बोला है कि पाउच चूड़ीदार बिल्कुल अभी तक तो कुछ आया भी नहीं है। हाँ बहुत जल्दी हम लोग पाउच चूड़ीदार भी यूज़ लें वीडियो बनाएँगे उसका भी एक। उसके बाद में मनीता पटेल, उन्होंने बोला कि ब्लाउज का मेज़रमेंट कैसे लिया जाए किसी भी ब्लाउज से तो एक इसका एक अलग वीडियो दूँगी आगे। फिर सफिया अहमद, उन्होंने बोला कि आ, उनकी काफ़ी ब्लाउज फ्रंट से आ, मतलब बैक साइड में गिरते हैं। फ्रंट का जो हिस्सा है वो बैक साइड में गिरता है। और इसका कारण एक ही होता है, कई बार होता हो सकता है कि आप जब हो सकता है एक दो कारण और हो, पर जब आप जो नेकलाइन बनाते हैं फ्रंट की वो सही नहीं होती है कई बार तो उसके कारण भी वो जो फ्रंट का हिस्सा है वो बैक साइड की ओर ज़्यादा गिर गिर सकता है। और उन्होंने ये बोला था कि नेक की भी टू इंच छोटी तो नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं होगा मैम। आप डीप नेक जब बना रहे हैं प्रॉपर उसी वे में बनाइए जैसे मैंने बताया तो आपका ब्लाउज सही होगा। आप ट्राई कीजिए रफ कपड़े से, यही सजेस्ट करती हूँ।
उसके बाद अभी उनका एक और कमेंट भी था कि जो स्ट्रीट पजामा उन्होंने खरीदा है और वो टाइट है हिप से और थाई से थोड़ा सा तो उसको कैसे किया जाए? देखिए, आप जब भी बाज़ार से खरीदें या कुछ भी बनाएँगे, इसमें आपने एक चीज़ ये नहीं बताई है कि आपका जो वेस्ट है वहाँ पर इलास्टिक है या नहीं, बिना इलास्टिक का है तो आपको स्टिचेस खोलने होंगे। जो सेंटर में क्रॉच होगा और जो क्रॉच का हिस्सा है उधर से, जैसे ये है हमारा पजामा का समझ लीजिए, जो क्रॉच का हिस्सा है ये वाला और जो नी तक होता है, ये सब आपको खोलना पड़ेगा स्टिच। और अगर इलास्टिक है यहाँ से तो मुश्किल है बहुत, और अगर इलास्टिक नहीं है तो आपको ये पट्टी भी थोड़ी खोलनी पड़ेगी। उसके बाद में ऐड, यहाँ कपड़ा ऐड करना पड़ता है इस तरीके से, ताकि आपका ये हिप और थाइज में थोड़ा बढ़ जाए। अगर आप ये टॉप में पहन रही हैं तो ये देखिएगा हमारा जॉइनिंग का पार्ट, और फिर वो अच्छा नहीं लगेगा। और अगर कुर्ती या कमीज में पहन रही हैं तो ठीक है, वो चल जाएगा। और अगर टॉप पे पहनती है तो ये अच्छा नहीं लगेगा। तो आप देखिए आपको कैसे यूज़ लेना है इसको। आप ये जो साइड है यहाँ पर कपड़ा ऐड कर सकते हैं, ये इतना सेम मैचिंग का फैब्रिक लीजिए और इतना एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। तो उम्मीद है मैंने आपके सवालों के सही जवाब दिए हैं। और एक और चीज़ जो आपकी नोटिफिकेशन आजकल मुझे जो कमेंट्स है वो प्रॉपरली नहीं मिल रहे हैं, शायद मेरा कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो कभी डिले होता है कमेंट में, तो प्लीज़ सॉरी। देखती हूँ जल्दी फिक्स करते हैं इसको। आ, कुछ जो प्रॉब्लम्स हैं कमेंट्स आते हैं वो मुझे आ, मिल नोटिफिकेशन ही नहीं मिल रहा है, मुझे चेक करना पड़ता है कि ये हुआ। उसके बाद मैं अंदर जाने के बाद मालूम चलता है कि हाँ नोटिफिकेशन कमेंट्स हैं, तो फिर मैं रिप्लाई उस हिसाब से देती हूँ, तो हो सकता है टाइम लग जाता है, तो सॉरी फॉर that. और उम्मीद है आपके सवालों के सही जवाब दिए हैं। Thank you so much. Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, फिर भी कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए।